दोस्तों, आज हम बताने जा रहे हैं आपको अनसूया साराभाई के बारे में, जो एक ऐसी प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्ता रही हैं जिन्होंने मजदूरों की हक की लड़ाई के लिए अपना संपूर्ण जीवन समर्पित कर दिया। उद्योगपति परिवार से होते हुए भी जिन्होंने मजदूरों का संगठन बनाया। अनसूया साराभाई का जन्म 11 नवंबर 1885 को AHMEDABAD में साराभाई परिवार में हुआ। उनकी माता का नाम गोदावरी बा और उनके पिता का नाम मगनलाल करमचंद साराभाई था, जो एक उद्योगपति थे। जब वे केवल 9 वर्ष की थीं, तभी उनके माता-पिता का देहांत हो गया। इसके बाद उनके भाई अंबालाल साराभाई और उनकी छोटी बहन के साथ अनुसुईया को उनके चाचा के पास रहने को भेज दिया गया। केवल 13 वर्ष की उम्र में उनका विवाह हो गया, लेकिन ये विवाह सफल नहीं रहा और वे वापस अपने परिवार में आ गईं। इसके बाद वो अपने भाई की मदद से 1912 में मेडिकल डिग्री के लिए इंग्लैंड चली गईं, लेकिन बाद में उनका विचार बदल गया क्योंकि वहां जाकर उन्हें पता चला कि मेडिकल डिग्री में जीव जंतुओं को काटना पड़ता है। बाद में लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में चली गईं। अनुसुईया के जीवन पर उनके लंदन प्रवास का गहरा असर पड़ा। अनुसुईया समाजवाद की फेबियन फिलोसॉफी से बेहद प्रभावित थीं। भारत वापस आने के बाद उन्होंने कई तरह के सामाजिक कार्यक्रमों की शुरुआत की। एक घटना ने अनुसुईया को द्रवित कर दिया और उन्होंने मजदूरों एवं महिलाओं के कल्याण के लिए लड़ने का फैसला कर लिया। वह घटना कुछ इस प्रकार थी। एक दिन वह घर के बाहर बैठकर बच्चों को कंघी कर रही थीं। उन्होंने तभी 15 महिला मजदूरों के एक समूह को गुजरते देखा जो बिल्कुल बेजान लग रही थीं। उन्होंने उन लोगों को बुलाया और पूछा कि क्या दिक्कत है, क्यों वे लोग बेदम लग रही हैं। उन लोगों ने अनुसुईया को अपनी आप बीती सुनाई। उन लोगों ने कहा, बहन, हम अभी 36 घंटे काम करके लौट रहे हैं। हमने बगैर किसी ब्रेक के 2 रात और 1 दिन काम किया है। यह सुनकर अनुसुईया को काफी दुख हुआ। अनुसुईया ने हालात को बदलने की ठानी।
1914 में जब AHMEDABAD महामारी की चपेट में आ गया तो मिल मजदूरों की हालत बिगड़ने लगी। वे लोग अनुसुईया के पास मदद की गुहार लेकर पहुंची। उन्होंने मजदूरों के लिए बेहतर मजदूरी और काम के घंटे कम करने की मांग की। उनका प्रयास सफल रहा और भारत में ट्रेड यूनियन आंदोलन की नींव पड़ी। उन्होंने 1914 में AHMEDABAD में हड़ताल के दौरान टेक्सटाइल मजदूरों को संगठित करने में मदद की। वह 1918 में महीने भर चली हड़ताल में भी शामिल थीं। बुनकर अपनी मजदूरी में 50 फीसदी बढ़ोतरी की मांग कर रहे थे, लेकिन उनको सिर्फ 20 फीसदी बढ़ोतरी दी जा रही थी, जिससे असंतुष्ट होकर बुनकरों ने हड़ताल कर दी थी। इसके बाद गांधी जी ने भी मजदूरों की ओर से हड़ताल करना शुरू कर दिया और अंततः मजदूरों को 35 फीसदी बढ़ोतरी मिली। इसके बाद 1920 में मजदूर महाजन संघ की स्थापना हुई। अनुसुईया को लोग प्यार से मोटाबेन कहकर बुलाते थे। गुजराती में इसका मतलब बड़ी बहन होता है। अनुसुईया का निधन 1972 में हुआ। एक सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में अनसूया साराभाई के योगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता। जय हिंद, जय भारत।